आज हम जानेंगे लोक स्थिति या सार्वभौम नियम के बारे में। सार्वभौम नियम दस प्रकार के हैं। जीव बार बार मरते हैं और वही लोक में पुनः पुनः जन्म लेते हैं। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। जीवों के प्रतिदिन प्रतिक्षण पाप कर्म ज्ञानावरण आदि का बंध होता रहता है। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। जीवों के प्रतिदिन प्रतिक्षण मोहनीय पाप कर्म का बंध होता रहता है। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। जीव अजीव हो जाए और अजीव जीव हो जाए, ऐसा न कभी हुआ है, न हो रहा है और न कभी होगा। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। त्रस जीवों का सर्वथा लोप हो जाए और सब जीव स्थावर हो जाए, अथवा स्थावर जीवों का सर्वथा लोप हो जाए और सब जीव त्रस हो जाए, ऐसा न कभी हुआ है, न हो रहा है और न ही कभी होगा। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। लोक अलोक हो जाए और अलोक लोक हो जाए, ऐसा न कभी हुआ है, न हो रहा है और न ही कभी होगा। ये भी एक प्रकार की लोक स्थिति है। लोक अलोक में प्रविष्ट हो जाए और अलोक लोक में प्रविष्ट हो जाए, ऐसा न कभी हुआ है, न हो रहा है और न कभी होगा। ये भी एक प्रकार की लोक स्थिति है। जहाँ लोक है वहाँ जीव है और जहाँ जीव है वहाँ लोक है। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। जहाँ जीव और पुद्गलों की गति होती है वहाँ लोक है और जहाँ लोक है वहाँ जीव और पुद्गलों की गति है। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। समस्त लोकांतों में होने वाले अबद्ध पार्श्वस्पृष्ट परस्पर स्कंद रूप में परिणित नहीं होने वाले पुद्गल स्वभाव से ही रुक्ष होते हैं, जिससे जीव और पुद्गल लोकांत से बाहर जाने में समर्थ नहीं होते। ये एक प्रकार की लोक स्थिति है। लोक स्थिति के आठ नियम हैं। वायु आकाश पर टिकी हुई है, समुद्र वायु पर टिका हुआ है, पृथ्वी समुद्र पर टिकी हुई है तो त्रस स्थावर प्राणी पृथ्वी पर टिके हुए हैं। अजीव जीव पर प्रतिष्ठित है तो जीव कर्म पर प्रतिष्ठित है। अजीव जीव द्वारा संग्रहित है और जीव कर्म द्वारा संग्रहित है। तो ये था लोक स्थिति के प्रकारों का और लोक स्थिति के आठ नियमों का संक्षिप्त परिचय। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।